Hey guys, welcome back to my youtube channel, Sivada Viker, आज किस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इंडियन आटो मार्केट की upcoming top 6 bikes जो की बहुत ही जल new model में offer की जाने वाली है, बीतेक उस दिनों में कई सारी companies अब अपनी पुरानी model को update करने वाली है, आपने notice भी किया होगा, अभी हाल में यामा ने अपन सबसे पहले आपके पास हो, और कोई विक वाड़ी है तो आप इंस्ताग्नाम पे DM कर सकते हैं, लिंक आपको इस्क्रीन पे flow करते हुए दिख जाएगा, तो बीने time waste किया हुए शुरू करते हैं वीडियो, हमारी लिस्ट की 6th bike है HeroX Pulse 200 4B, अभी हाल में ही HeroX Pulse 200 के new model को testing प complete हो चुकी है, तो अगर कोई वाइक इसको purchase करने वाले हैं, तो मैं इनको यही suggest करूँगा कि आप थोरा time wait कर ले, Hero बहुत ही जल इसके new model को इंडिया में introduce करने वाली है, नया model पुराने model के अपरीजर में ज्यादा powerful और नय color combination के साथ देखने को मिलने वाला है, जैसा कि करने model में आपको 2 valve का engine offer किया जाता है अभी, जिसमें आपको 17.8 PS तक का power मिल जाता है, और 16.49 तक का top produce करती है, new model में आपको 200 CC का 4 valve engine offer होने वाला है, इसमें आपको 20 PS तक का power offer किये जाएगा, जिसकी बज़र से बाइक में अब आपको beta top end और touring boys देखने को मिलने वाला है, current लेट भी हुई, तो ये bike आपको 9 तक आपके नजदी की showrooms में देखने को मिल जाएगा, हमारा लिस्ट की 5th bike है Yamaa MT-15 new model, सबसे पहले बात कर लेते हैं, इसमें होने वाली changes की, तो पहला update इसके ABS में किया गया है, इसमें अब आपको dual channel ABS offer की जाएगी, अभी तक bike में आपक dual channel ABS अब में देखने को मिलता है, यह ही रिजान है कि काफी लोग dual channel ABS ना होने के बज़ार से दूसरे bikes पर shift हो जाते थे, तो यहाँ पर dual channel ABS अभी तक MT-15 का सबसे बारा कमी माना जा रहा था, next update इसमें अब आपको कुछ नय electronic features भी देखने को मिलेगा, ऐसे rumors में नीकल रहा है FJS B3 में ये updates दिया था, वो सारी features अब आपको MT-15 के cluster में भी देखने को मिलेगा, साथ में अब आपको MT-15 में customization के लिए बहुत सारी accessories भी ओफर की जाएगी, ये सारी accessories international auto market में अभी ओफर की जाती है, same accessories आपको अब इंडिया में भी ओफर की जाएगा, वहीं इसमें अब बिल्कुल नए colors और नए graphics देखने को मिल जाएगा, हालो में international auto market में Yamaha MT-15 के नए colors और graphics को reveal किया था, ऐसा अनुमान लगा चारा है कि MT-15 के new model में भी आपको same way colors और graphics ओफर किया जाएगा, इसमें आपको दो और नए colors ओफर दिये जाएगे, पहला green color और तूसरा matte black, जिसमे आपको red color की stripping देखने को मिल जाएगा, finally अब बात कर लेते हैं इसके price और launch rate की, तो अभी MT-15 के current model की on road price 1,65,000 है, जो की अब 5-10,000 तक बढ़ने बाला है, नए model की on road price 1,75,000 तक देखने को मिलने बाला है, और Yamaa इसको December के last week में launch करने वाली है, जैसा कि आपने अभी है Hero Extreme 160R 4B, अब इहाल में Hero Extreme 160R के new model को dealerships पे spot किया गया है, sources और leaks के हिसाब से Hero Extreme 160R और X-Pulse के new model को एक ही साथ Hero launch करने वाली है, इसका advertisement suit भी complete हो चुका है, तो अगर कोई भी भाई इसको purchase करने वाले हैं, तो मैं उनको यही suggest करूंगा, कि आप थोड़ा time wait कर ले, Hero बहुत ही कई नई models को इंडिया में introduce करने वाली है, Extreme 160R के new model में ज़्यादा कुछ changes नहीं की गई है, इसमें आपको सेम पुराणे model जैसा ही loop और features offer किया जाएगा, इसके engine को company थोड़ा tune करके launch करने वाली है, बट आपको power specs में कोई भी changes देखने को नहीं मिलेगा, इसमें आपको नए color stealth black offer की जाएगी, जिसका की peak आप screen पर देख सकते हैं, इसके current model का XORUM price 1,12,000 है और वहीं इसके new model का XORUM price 1,15,000 तक का देखने को मिलेगा, वहीं hero इसको festival season तक launch करने वाली है, अगर late भी होई तो ये बाइक आपको नवंबर तक आपके नजदीकी SORUM में देखने को मिल जैसा की आप सबको पता है, बजास बहुत जल्द अपनी NS, RS और Dominar Series में अपडेट करने के तियारी में है, यही रीजन है कि कईयो बार NS 250 और 250F को टेस्टिंग पे पहले भी देखा जा चुका है, अगर उसका detail वीडियो आपने अभी तक चेक नहीं करा है, तो मैं लिंक जब Dominar आपको टेस्टिंग पे दिखी है, तो यह चीज़ तो confirm है कि बजास ज़रूर कुछ न कुछ special आपके लिए प्लांग कर रही है, और बहुत ज़र लांचिंग के मूड में भी है, सबसे पहले बात करें इसमें होने वाली changes की, तो इसमें आपको सेम पुरानी model वाला ह इसमें आपको 6-speed gearbox transmission मिलेगा, इसमें आपको dual channel ABS मिलेगा, कमपनी इसके engine को काफिर refine करके लांच करेगी, इसमें आपको 160 km per hour तक का top speed देखने को मिल सकता है, इसका मायलेस 25 km per liter से 30 kmpl तक का देखने को मिल सकता है, बजार इसको बिल्कुल phrase look के साथ लांच करेगी, इसके look को current model से ज़्यादा बल्की बनाया चाएगा, ऐसे leaks आ रहा है, इसमें आपको fully LED lighting setup देखने को मिल सकता है, इसके tail light को भी बिल्कुल नए design में रखा जाएगा, इसमें आपको नए colors और नए graphics ओफर के जाएगी, इसमें आपको fully digital console ओफर के जाएगी, इसमें आपको speedometer, tachometer, trip meter, gear indicator, time, जैसे एक कई सारी major function सो वेगी, front और rear दोनों में आपको single disc दिया जाएगा, इसमें आपको slipper class दी जाएगी, ये bike dual channel ABS के साथ launch होएगी, इसमें company आपको 12 बिन सिल्द भी offer करने वाली है, बाकि इसके लाबा इसके look में कोई खास changes नहीं की जाएगी, थोरे से minus changes देखन नहीं करने वाला है, expected prices का 2,50,000 से 25,000 तक का एक सोरूं देखने को मिलेगा, अभी इसके current model का एक सोरूं प्राइस 2,12,000 तक का है, हो सकता है launch होने के बाद price tag में थोरा subdown देखने को मिले, और इसके launch rate के देखे, तो ये bike 2,22 के first one तक launch हो जाएगी, बट आप मेरे हिसाब से 22 बाइस मिट तक का ले के चलना, ताकि अगर लेट भी होई, तो इससे जादा नहीं होगा, हमारे लिस्ट की second bike है, बजार sponsor RS200 new model, सबसे पहले बात करें, इसमें होने वाली changes की, तो सबसे पहला change इसके look में किया जाएगा, इसका look अभी जो RS200 आ रही है, उससे similar रहने वाला ह बट इसके look को थोरा बलकी और aggressive बनाया जाएगा, इसके फेरिंग को पहले से अब जादा और sharp लुक दिया जाएगा, फेरिंग आपको new model में भी fully फेरी रहने वाली है, बट फेरिंग के नीचे engine count पे भी आपको नए graphics और काफी अच्छे colors ओफर किये जाएगे, अभी current model के engine काउल simple color में देखने को मिलता है, जो कि इसके look को थोरा बिकार सिकर देती है, बट new model में आप company ये गलती दुबार नहीं करने वाली है, ये तो हो गई इसके look की बाद, दूसरा change इसके lighting setup में की जाएगी, RS200 के current model में आपको projector headlamp देखने को मिलता है, वहीं आप new model में आपको fully LED setup वाली headlight offer की जाएगी, साथ में आपको डो DRLs भी दिये जाएगे, जो कि headlight के ठीक उपर के साइड में रहने वाला है, front visor अब इसका थोरा सा बरा और बलकी रहने वाला है, जिससे के bike looking wise day and night दोनों में काफी aggressive feel देने वाली है, इसके wind still को भी थोरा सा बरा किया जाएग जिससे कि driving गी time पे आपको wind blast issue feel करने को नहीं मिलेगा, बांकी इसमें आपको नए body graphics और कुछ नए colors भी offer किये जाएगे, इसके tail look को भी company change करने वाली है, वैसे तो current model की rear look भी काफी बेहतरीन है, बांकी new model में आपको बिलकु नए fresh rear lighting setup प्रोवाइट करने वाली है, जो की fully LED इसके साथ ही इसके engine को भी tune करके launch किया जाएगा, जिससे कि हो सकता है power में आपको थोरा सा increasement देखने को मिले, बांकी bike में mileage, suspension, braking पुराने model जैसा ही रहने वाला है, नए model में भी आपको dual channel ABS मिल जाएगा, अगर इसमें riding modes भी offer करती है, तो कहीं नी कहीं ये बजाज के लिए अब तक की सबसे बड़ी change हो सकती है Pulsar Series में, बट ये अभी तक confirm नहीं है, अब comment करके जरूर बताना कि क्या इसमें riding mode की बीचर बजाज को provide करवाना चाहिए, अब बात करें फाइनली इसके price और launch rate की, तो इसके new model का XORUM price 1,65,000 तक का रहने वाला है, वहीं बजाज इसको 22 22 के first month तक launch कर सकती है, हमरे list की first and last bike है Bajaj Discover 125, जैसा की आप सब को पता होगा, बीतेक उस दिनों में Bajajaj ने Discover के सारी models को discontinue कर दिया है, अभी तक किसी भी model की BS6 variant को इंडिया में launch नहीं किया गया है, बट बजाज ने इस चीज को officially announced भी नहीं करा है, कि आने वाले दिनों में अब Discover की कोई भी model इंडिया में देखने को नहीं मिलने वाला है, इसके पीछे का ऐसा region माना जा रहा है कि Bajajaj अपनी Discover को एक proper update देने के तयारी में है, और ये bike जल्दी कई सारी changes के साथ launch होने वाली है, ये bike काफी नहीं feature से less है और इसमें बहुत सारी चीज़े update भी की गई पुराने model के competition में इसके look को भी काफी हद तक improved किया गया है, बाइक का पहले से जादा बलगी और aggressive look के साथ launch होने वाली है, सबसे पहले बात करकर इसके engine की तो इसमें आपको 124 CC का single cylinder 4-stroke A5 Air Cool DTSI BS6 compact engine देखने को मिलेगा, जो 13 PS तक का maximum power produce करेगी 9,000 rpm और 11 अनम तक का maximum top generate करत देखने को मिलेगा, बाइक में आपको BS4 model के competition में काफी powerful engine के साथ अच्छा खासा power produce generate करते हुए देखने को मिलेगी, 125 CC segment के हिसाब से इसमें आपको काफी बहतर acceleration offer की जाएगी, इसका top speed 115 km per hour तक का देखने को मिलेगी, और ये बाइक 0 to 60 km per hour तक की speed 6 second में पहुंच आती है, अब बात करें इसके look और features की, तो front में आपको halogen headlight offer की जाएगी, जिसको एक साप look दिया गया है, और इसके wind seal को भी पहले से छोटा किया गया है, इसमें आपको 5 spoke allowables company के तरब से ही offer की जाने वाली है, इसमें आपको rear में default on exhaust system मिलने वाला है, जिसके उपर के side में आपको aluminium work देखने को मिलेगी, वही backlight भी halogen दी जा रही है, BS4 model के similar ही रहने वाली है backlight इसकी, tank पे आपको एक cowl मिलने वाला है, जो कि bike के look को और bulkी बना रहा है, BS4 model में ये cowl नहीं offer की जाती थी, बट BS6 model में ये cowl आपको company के तरब से ही offer की जाएगी, इसका instrumenter cluster BS4 model के जैसा ही रहन इस नहीं किया है, instrumenter cluster इसमें semi-ristal दिया जाएगा, जिसमें आपको speedometer, tachometer, trip meter, fuel gauge, gear indicator, time जैसे ही कई सारी basic function so होती है, अब बात कर इसके dimension की, तो इसमें आपको 170 mm का ground clearance मिलने वाला है, इसका overall height 1078 mm का रहने वाला है, इसमें आपको 10 liter के fuel tank मिलेगी और इसका miles 50 to 60 km per liter तक का company claim करती है, इसका covet 125 kg का है, इसमें आपको front में telescopic suspension और rear में mono stock suspension दिया जाएगा, अब बात करें finalist के price और launch rate की, तो बजाद इसकी price stack को थोड़ा सा कमी रखने वाली है, जिससे की bike अपनी competitor bikes की sale easily down कर सके, expected prices का 80,000 से 85,000 तक का 100 room देखने को मिलेगा, और इसका launch rate 21 last का है, हो सकत तो आप मुझे comment करके ये जरू बताना कि आप इस list में से कि spike के लिए wait करेंगे और कि spike के साथ जाना पसंद करेंगे, तो वीडियो के खतम करते हैं, I hope कि आप को ये वीडियो अश्ची लगी हो, अगर अश्ची लगी हो जानों को subscribe कर देना, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching the video, आपका दिन सुभो